नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस चैनल पर दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं ताना जी वर्सिस गुड नियूस मूवी की और आपको बताएंगे इन दोनों में से कौन से फिल्म ने की ज़्यादा कमाई कौन सी फिल्म ने वारी बाजी और कौन पड़ा किस पर भारी मगर दोस्तों उससे पहले इस वीडियो को लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि आपको फिल्म और इंटर्टेंडमेंट से जूड़ी सभी जानकारिया मिलती रहे तो आईए दोस्तों शुरू करते हैं पहले बात करते हैं गुड नियूज फिल्म की दोस्तों गुड नियूज एक कॉमेडी ड्रामा फिल्म है जिसके डारेक्टर है राज मेता और इससे प्रोडूस किया है हिरुयस जोहर, अरुना भाटिया, करण जोहर, अपूर्वा मेता और शशांग खेतानने और इसके इस्टार काश्ट में मुख्य किरदारों में नजर आए हैं सुपरिश्टार अक्षर कुमार, करिना कापूर खान, दिलजित दोशांच और कियारा आडवानी जैसे एक्टर्स और दोस्तों आपको बता दे कि इस फिल्म को क्रिटिक्स और ओडियंस दोनों के बहुती शांदार रिवीउज मिले थे और ओडियंस का बहुती धमाकेदार रिस्पॉंस मिला था और अभी भी अच्छा रिस्पॉंस मिल रहा है और अगर बात करें इस फिल्म के बजट की तो आपको बता दे इस फिल्म का बजट है लगभग साहट करोड उपए जिया दोस्तों साहट करोड और इसे इंडिया में लगभग 3100 स्क्रिंज पर और सिद में लगभग 700 स्क्रिंज पर यानि के वर्ल्डवाइट टोटल 3800 स्क कि इस फिल्म को क्रिटिक्स और ओडियंस दोनों के ही दुआरा बहुत पसंद किया गया और बहुत तारीफे मिली साथ ही साथ अक्षर कुमार सर के काम को भी बहुत तारीफे मिली बहुत पसंद किया गया और अगर बात करें इसके box office collections की तो दोस्तों आपको बता दे इसने इंडिया नेट पर total कमाये की लगवग 24,94 लाक रुपए इंडिया ग्रास पर कमाये लगवग 242 करोड रुपए और सिस्स ने शान्दार कमाये की और कमाये लगवग 24 करोड रुपए और अगर बात करें इसके Worldwide Box Office Collection की तो दोस्तो आपको बता दे इसने Worldwide पर टोटल कमाई की लगवाग 316 करोड रुपाए जिया दोस्तो 316 करोड और आईए अब बात करते हैं ताना जी फिल्म की दोस्तो ताना जी एक बायोग्राफिकल पिरेड एक्शन फिल्म है जिसके डिरेक्टर है ओम राउत और इस फिल्म को लिखाए प्रकाश कपाडिया ने और इसे प्रोड्यूस क्या है अजय दोगन, भुशन कुमार, किशन कुमार ने और दोस्तो ये फिल्म T-Series के बेनर दले बनी है और आपको बता दे कि ये फिल्म आधारित है ताना जी मालुसारे जीके जीवन पर जो कि मराठा सेना के वीर और प्रनाक्रमी योद्धते इसकी स्टार काश्ट में मुख्य किदारों में नजर आए है सुपरिश्टार अजीद अगन सर सैफ अलिखान काजोल शरत के किया गया बहुत तारीफ है मिली और सबसे ज्यादा तारीफ है मिली आजए देगंसर को उन्होंने इस फिल्म में बहुत ही उंदा काम किया है और दोस्तों यह फिल्म आल टाइम ब्लॉकबश्टर हो चुकी है और अगर बात करें इसके बॉक्स ओफिस कलेक्शन की तो दोस दिन इंडियानेट पर कमाए लगवग 3 करोड 30 लाख रुपए और ये अपने 32 दिन याने के आज इंडियानेट पर कमा सकती है लगवग 1 करोड रुपए जी है दोस्तों 1 करोड रुपए इसका अब तक का टोटल इंडियानेट कलेक्शन है लगवग 266 करोड 73 लाख इष्ट से टोटल कमाय की है लेखख 350,090 करोड़ रुपाए जया दोस्तो 3451 करोड़ और अगर बात करें इन दोनें के सब्सक्राओर अगर आपने दोनों फिल्म में देखी हैं तो आपको इन में से कौन से फिल्म ज्यात अच्छी लगी गुड नीज या ताना जी इन दोनों में से आपका फेवरेट सुपरिश्टार कौन है अक्षे कुमार या जदेवन हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं सब्सक्राइब करना ना भूले और हमारे इस वीडियो को द मेँ करेंग झाले ह यान करूले हमने से एके कुमारे थे यारेट